Welcome to GS career academy. आज है 17 March 2022 और 17 March के करंट अफेयर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में हर करंट अफेयर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो पूरा वीडियो को आप ध्यान से देखिए। लास्ट में स्टैटिक जीके के पार्ट को भी कवर करेंगे, जहां से आपके आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आज के करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को आप हमारे Telegram group GS career academy से डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है। आप लिंक के थ्रू Telegram ग्रुप को ज्वाइन करके डेली करंट अफेयर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के करंट अफेयर का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा जहाज ब्रह्मपुत्र नदी में यात्रा करने वाला अब तक का सबसे लंबा जहाज बना है? तो अभी यमबी राम प्रसाद बिस्मिल जहाज ब्रह्मपुत्र नदी में यात्रा करने वाला अब तक का सबसे लंबा जहाज बन गया है। तो इस क्वेश्चन के लिए ए ऑप्शन सही है। आप यहाँ इमेज में देखिए, यह है यमबी राम प्रसाद बिस्मिल जहाज, जिसकी लंबाई है 90 मीटर और चौड़ाई कितनी है 26 मीटर। और इसी जहाज ने अपनी यात्रा को 16 फरवरी के दिन कोलकाता के हल्दिया डॉक से शुरू किया था और गुवाहाटी के पांडु बंदरगाह पर पूरी की है। और अभी यमबी रामप्रसाद बिस्मिल जहाज ही ब्रह्मपुत्र नदी में यात्रा करने वाला अब तक का सबसे लंबा जहाज बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में डिजिटल वाटर डाटा बैंक शुरू किया गया है? तो अभी भारत के कर्नाटक राज्य में डिजिटल वाटर डाटा बैंक को शुरू किया गया है। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब यह डिजिटल वाटर डाटा बैंक क्या है? डिजिटल वाटर डाटा बैंक ये जल प्रबंधन में सुधार करने के लिए कर्नाटक राज्य ने शुरू किया है। अब इसको कर्नाटक ने शुरू किया है तो मैप में देखिए कर्नाटक को। कर्नाटक जो कि इंडिया के साउथ में लोकेटेड है और इसकी कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। कर्नाटक के प्रेजेंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर कौन है? थावर चंद गहलोत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हाइड्रोजन आधारित उन्नत ईंधन सेल इलेक्ट्रिक वाहन यानी एफसीईवी के लिए पायलट परियोजना का उद्घाटन किसने किया है? तो अभी भारत सरकार में केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी और इन्होंने ही हाइड्रोजन आधारित उन्नत ईंधन सेल इलेक्ट्रिक वाहन के लिए पायलट परियोजना का उद्घाटन किया है। इस पायलट प्रोजेक्ट को शुरू करने का मकसद है सबसे उन्नत ईंधन सेल इलेक्ट्रिक वाहन के बारे में स्टडी करने के लिए इस पायलट प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्पेनिश पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में प्रमोद भगत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो इमेज में देखिए, ये है प्रमोद भगत और इन्होंने ही स्पेनिश पैरा बैडमिंटन में अभी तीन मेडल जीते हैं, जिसमें से दो सिल्वर मेडल हैं और एक ब्रॉन्ज मेडल है। प्रमोद भगत ने इससे पहले पैरा ओलंपिक्स में बैडमिंटन में गोल्ड मेडल भी जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में योग महोत्सव 2022 का उद्घाटन किसने किया है? तो भारत सरकार के आयुष मंत्रालय में मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल और सर्बानंद सोनोवाल ने ही योग महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया है। एक्चुअली ये योग महोत्सव 2022 जो कि अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाता है, उसी का काउंटडाउन है योग महोत्सव 2022। अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के लिए अभी 100 दिन बचे हैं और उसी 100 दिनों में यह योग महोत्सव 2022 का आयोजन किया जाएगा। योग महोत्सव 2022 की थीम क्या रखी गई है? 100 दिन 100 शहर 100 संगठन। क्या है? 100 दिन 100 शहर 100 संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एयर इंडिया का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो अभी एयर इंडिया का नया अध्यक्ष चुना गया है एन चंद्रशेखर को। आप यहाँ इमेज में देखिए, ये हैं एन एन चंद्रशेखर जो कि टाटा सन्स कंपनी के चेयरपर्सन भी रह चुके हैं। अच्छा, एयर इंडिया और टाटा का नाम सुन के अगर आपको कुछ याद आया क्या? एयर इंडिया को अब टाटा ग्रुप ने अधिग्रहण कर लिया है। एयर इंडिया जो कि भारत सरकार की एक विमान कंपनी थी, जिसका अधिग्रहण जनवरी 2022 में टाटा ग्रुप ने कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी माह के लिए ICC player of the month किस खिलाड़ी को चुना गया है? तो इसमें दो कैटेगरी है, एक पुरुष कैटेगरी में चुना गया है भारतीय खिलाड़ी श्रेयस अय्यर को। तो फरवरी माह में श्रेयस अय्यर को ICC player of the month चुना गया है पुरुष कैटेगरी में। अगर आपकी परीक्षा में पूछे महिला कैटेगरी में किसे चुना गया है, तो न्यूजीलैंड की खिलाड़ी है अमेलिया केर, उनको महिला कैटेगरी में ICC player of the month फरवरी माह के लिए चुना गया है। अच्छा, जनवरी का आपको मैंने पहले बताया था, तो जनवरी में किसे चुना गया था ICC player of the month? South Africa के खिलाड़ी हैं कीगन पीटरसन, उनको पुरुष कैटेगरी में, और महिला खिलाड़ी हैं हीथर नाइट जो कि इंग्लैंड की हैं, उनको जनवरी माह में ICC player of the month चुना गया था। अब आईसीसी, तो आईसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? International cricket council. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 में, और इसके मुख्यालय कहाँ पर है? दुबई में। आईसीसी के प्रेजेंट टाइम में सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। और आईसीसी के प्रेजेंट टाइम में चेयरपर्सन कौन है? ग्रेग बार्कले। अब आईसीसी से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं तो उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो आईसीसी महिला विश्व कप में सबसे ज्यादा मैचों में कप्तानी करने वाली दुनिया की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? Mithali Raj. ICC under 19 cricket विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? West Indies.
आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आधिकारिक गीत क्या है? गर्ल गैंग। अच्छा, यह विश्व कप आयोजित कहाँ हो रहा है? तो इसका आयोजन न्यूजीलैंड में किया जा रहा है। आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अभी नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सौरभ गांगुली। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 की विजेता टीम कौन सी बनी थी? ऑस्ट्रेलिया। भारतीय अंपायर हैं नितिन मेनन, इनको अभी आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल किया गया है। तो इतने फैक्ट आपको याद रखने हैं, इनसे आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदीप कुमार रावत ने किस देश में भारत के राजदूत के रूप में पदभार ग्रहण किया है? राजदूत का मतलब होता है एम्बेसडर। तो अभी प्रदीप कुमार रावत चीन में भारत के राजदूत के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं। आप यहाँ इमेज में देखिए, ये हैं प्रदीप कुमार रावत जो अब भारत के राजदूत बन गए हैं चीन में। इससे पहले प्रदीप कुमार रावत नीदरलैंड में भारत के एम्बेसडर थे और चाइना में भारत के एम्बेसडर कौन थे प्रदीप कुमार रावत से पहले? तो पहले चाइना में एम्बेसडर थे भारत के विक्रम मिस्री, और अब विक्रम मिस्री को उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का डिप्टी चेयरपर्सन बना दिया गया है। तो अब उनकी जगह प्रदीप कुमार रावत चीन में भारत के राजदूत होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में लीडिंग एक्टर अवार्ड का खिताब किसने जीता है? तो बाफ्टा का फुल फॉर्म क्या होता है? British Academy of Film and Television Awards. और बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में विल स्मिथ ने लीडिंग एक्टर का अवार्ड जीता है। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. आप यहाँ इमेज में देखिए, ये हैं हॉलीवुड एक्टर विल स्मिथ और इनको अभी बाफ्टा अवार्ड 2022 में लीडिंग एक्टर के लिए पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट करंट अफेयर है, हाल ही में किस भारतीय बैंक ने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम शुरू किया है? तो अभी डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया इसने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को शुरू किया है। यह अपने कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए इस ग्रीन डिपॉजिट नाम से एक प्रोग्राम शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश ने एक अनोखे तरह का digital school health platform launch किया है? तो भारत का केंद्र शासित प्रदेश है पुडुचेरी, और पुडुचेरी ने ही एक अनोखे तरह का डिजिटल स्कूल हेल्थ प्लेटफॉर्म को अभी लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन के लिए B answer, B option right answer हो जाएगा। एक्चुअल में ये जो पुडुचेरी है ये डिजिटल पब्लिक हेल्थ इकोसिस्टम बना रहा है और उसी के तहत यहाँ पर इस अनोखे तरह का डिजिटल स्कूल हेल्थ प्लेटफॉर्म को अभी लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश भारत के साथ एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन पर हस्ताक्षर करेगा? तो अभी श्रीलंका भारत के साथ एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन पर हस्ताक्षर करेगा। अच्छा, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? यहाँ पे मैंने एम ओ यू लिखा है, तो कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, ऐसा नहीं आता है कि हस्ताक्षर करेगा तो एम ओ यू आता है, तो एम ओ यू का मतलब होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। और अभी श्रीलंका ही भारत के साथ एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन पर एम ओ यू को साइन करेगा। श्रीलंका के वित्त मंत्री हैं बेसिल राजपक्षे, वह अभी भारत के दौरे पर आएंगे और नई दिल्ली में एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन पर हस्ताक्षर करेंगे। अच्छा, इसको श्रीलंका करेगा तो श्रीलंका का आप मैप में देखिए, श्रीलंका की कैपिटल क्या है? श्रीलंका की दो कैपिटल है, कॉमर्शियल कैपिटल है कोलंबो और एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है श्री जयवर्धना कोट्टे। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर कौन है? महिंद्रा राजपक्षे। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम में प्रेसिडेंट कौन है? गोटबिया राजपक्षे। कौन है? गोटबिया राजपक्षे। अब श्रीलंका की बात आ रही है तो दो फैक्ट आप और याद रखिएगा। अभी भारतीय नौसेना और श्रीलंका की नौसेना ने एक संयुक्त अभ्यास किया था और यह कहां पर किया था? विशाखापट्टनम में। और इसको नाम क्या दिया गया था? श्रीनेक्स, यानी श्रीलंका इंडियन नेवल एक्सरसाइज। एक फैक्ट और याद रखिएगा कि जो बिम्स्टेक 2022 का आयोजन होना है तो उसका आयोजन होगा श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में। अब आज के नॉलेज बूस्टर को देख लेते हैं। तो आज के नॉलेज बूस्टर में हम लोग बात करेंगे विज्ञान की प्रमुख शाखाओं के बारे में। अलग-अलग शाखाएं हैं विज्ञान की यानी साइंस की। तो एक है आर्बोरिकल्चर, इसमें किस चीज़ की स्टडी की जाती है? वृक्ष उत्पादन संबंधी विज्ञान, यानी वृक्षों के जो उत्पादन की स्टडी की जाती है उसको आर्बोरिकल्चर में की जाती है। आर्थोपेडिक्स क्या होता है? तो अस्थि उपचार यानी हड्डियों का जो उपचार होता है उसको आर्थोपेडिक्स कहते हैं। एंटोमोलॉजी क्या होता है? तो एंटो से क्या मतलब समझते हैं? एंट का मतलब होता है कीट, और एंटोमोलॉजी में कीट पतंग का अध्ययन किया जाता है। एपीकल्चर में मधुमक्खियों के पालन का अध्ययन किया जाता है। एपिग्राफी क्या होता है? तो एपिग्राफी में शिलालेख संबंधी ज्ञान का अध्ययन किया जाता है। एस्ट्रोनॉमी में खगोलीय पिंडों का अध्ययन किया जाता है। तो आपने बहुत बार सुना होगा एस्ट्रोलॉजर शब्द को, तो उसी में आता है एस्ट्रोनॉमी, और एस्ट्रोनॉमी में खगोलीय पिंडों का अध्ययन किया जाता है। आज के इस वीडियो में हमने 17 मार्च के सभी करंट अफेयर, उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट और लास्ट में एक इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके के पार्ट को डिस्कस किया। अगर आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगती है तब आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो और साथ में अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में भी शेयर कर दिया करो ताकि आपके फ्रेंड्स को भी मदद मिल पाए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल पाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।